एपी डिलेंट, दिलजीत दोसान, शुप, जैजी बी, हार्ड कॉर, अफसाना खान, बीप राक्त ये सभी इंडियन सिगर्स के कही ना कही खालिस्तानी लिंक्स है आज की वीडियो में हम डीटेल में यही लिंक्स को स्टड़ी करेंगे इंदरपाल मोगा का डाकू सौंग आज इंडिया में ट्रेंड कर रहा है लेकिन इंडियन नहीं जानते हैं कि ये सौंग खालिस्तानी सेपरेटरिसम प्रमोट कर रहा है नहीं मैं डाकू एक नंबर दा और मेरी एक जीप के बतले मैं दो ले लूँगा ये दोनों seemingly non-controversial lines किसके स्टेटमेंट्स है आप जानते हो ते इंफेमस खालिस्तानी सेपरेटरिस लीडर भिंदरनवाला के स्टेटमेंट्स है इंफाट इस सौंग में तो भिंदरनवाले का ओरिजिनल स्पीस भी प्ले किया गया है अब ये वीडियो को ध्यान से सुनना ये है हार्कॉर जो लॉंग दा लश्कारा और चार बज गए लेकिन पाटी अभी बागी है जैसे कई सारे फेमस सौंग की सिंगर है और इनके ही राइट में खड़ी है गुर्पतवन सिंग पन्नु जो एक बैंड खालिस्तानी टर्रियर्स और्रियर्स और्राइजेशन सिख फर जस्टिस के चीफ है इंडिया में पंजाबी सौंग का कितना मेजर वेव आया है I don't think I need to explain you all पर प्रॉब्लम ये है कि कुछ पंजाबी सौंग सुनते टाइम जाने अन जाने में आम जनता ये खालिस्तानी अजेंडा सुन रही है उस अजेंडा से इंफ्लोएंस हो रही है और सबसे आईरॉनिक बात जब हमने ये सिंगर्स और खालिस्तानी और्गनाईजेशन के बीच के लिंक को जितना उसे के ट्रेस भाक करने की कोशिश की आप जानते हों में क्या मिला किसी को भी ना तो पंजाब से फरक पड़ता है ना ही खालिस्तान से ये पूरा खालिस्तान का एक मुद्धा एक तरीके से बुना गया है कई सारे खालिस्तानी और्गनाईजेशन इस खालिस्तान मुद्धे की आड में अपने illegal कार्ण कर रहे हैं इससे वो लोग अपना खुद का personal motive पूरा कर रहे हैं पैसा कमा रहे हैं लेकिन पंजाब की आम जनता को manipulate कर रहे हैं इसलिए मैं request करूँगे कि आप प्लीज इस वीडियो को end तक देखेगा और आपको सिफ half information मिलेगा and half information is even more dangerous than no information after all ये बात भी हमारे देश के security का ही है तो देखो हमारे देश में खालिस्तान को support करने वाले दो टाइप के singers है एक जो खुला बोलते हैं कि हाँ हम खालिस्तान को support करते हैं So High, Sarakar, Same Beef ये गाने भले ये आपने नहीं सोने होंगे लेकिन इन में 200-700 million views है इन जैसे songs के famous producer Big Bird ने हाली में मार्च 2023 में ही अपने Instagram और Twitter handles पे उसके bio में लिखा जीने मेरा दिल लुटेया ये गाना भी वहल फेमस है और इसके singer Jazzy B. भी एक open खालिस्तानी supporter है तीन साल पहले उन्होंने पुत्षरदार दे नाम का एक song release किया था पहले तो इस song का पूरा theme खालिस्तानी movement को ही support करने वाला है मतलब Jazzy के खुद के shirt से लेकर background में हर जगा भिंदनवाले की pictures है और गाने की वीडियो में भी भिंदनवाले का speech play हो रहा है जिसमें ये बताया जा रहा है कि Sikhs के लिए एक separate खालिस्तानी nation बनना चाहिए खालिस्तारे separatism को promote कर रहे थे Of course इसके अलावा जैसे हम लोंने introduction में बात किया Hardcore भी थी जिन्होंने openly खुलम खुला खालिस्तान को support किया In fact Indian government के खालिस्तानी movement के action के against में उन्होंने खुलम खुला उन्हें challenge भी किया कि अगर Modi ji और Amit Shah में dumb हैं तो वो उनसे आकर ring में one-to-one fight करके बता है Amit Shah, Modi, anyone, come along with me in the ring I know थोड़ा weird है But इनके जैसे सभी singers of course openly खालिस्तानी movement को support नहीं करते हैं बाकिस singers दूसरे तरीके से operate करते हैं यानि कि Indian government के against अलग अलग मुद्दे जो देश में होते रहते हैं उन मुद्दों की आड़ में कही बार खालिस्तानी movement को promote किया जाता है हम of course हम सारे events को cover नहीं कर सकते हैं पर दो major events के तुरू हम इस narrative को समझने की कोशिश करेंगे सबसे पहला है 2020 का pharma protest और दूसरे event है Separatist Amrit Pal Singh के against जो crackdown हुआ था वो वाला event इन दोनों भी events में जो सबसे जादा vocal थे वो है actor and singer Diljit Dosanj So 2020 में Diljit ने pharma protest को join किया वहाँ उन्होंने 1 crore भी donate किया Now इसी protest को लेकर Kangana Ranaut और Diljit के पीच एक बहुत ही interesting twitter war चला चलो उसकी details में नहीं जाएंगे लेकिन उस war के end में Kangana ने Diljit से कहा कि वो open ने पस एक बार कह दे कि मैं खालिस्तानी supporter नहीं हूँ इसके बार अगर वो ऐसा कह देते हैं तो Kangana का कहना था कि वो publicly Diljit से माफी मांगीगी बट इस tweet के बाद पूरे war में participate करने वाले दिलjit ने एक भी tweet नहीं किया कुछ भी जवाब नहीं दिया उल्टा दिलjit के farmer support को broadcast करने के लिए उसको feature करने वाला song आतवादी फटियूस हुआ जिसमें इंडिया को clearly धंकी दी गई कि जिने तुम terrorist बुला रहे हूँ वो अगर सही में terrorist बनने पर आ गए न तो तुम याने की government से कहते हुए कि government इसे handle नहीं कर पाई इसी event के आसपास जून 2020 में organizer के news article के मुताविक दिलjit ने एक facebook live में खालेसानी extremist group SFJ के chief पन्नू को भी ओपलनी support किया था also उसी live stream में उन्होंने openly youth को हत्यार उठाकर operation blue star का बदला लेने के लिए भी कहा इसी लिए MP रवनीत बिट्टू ने भी government से दिलjit के खिलाफ खालेसानी activity को प्रमोट करने के लिए एक F.I.H. register करने की मांग की थी इसके अलावा साल 2019 में यूस्टर में होने वाला दिलjit का एक concert तो रेहान सिद्धी की एक आहेसाई हैंडर द्वारा organize किया गया था और इस concert को तो खुद Federation of West India ने Ministry of External Affairs को पैंड करने की request की थी So basically on and off दिलjit और खालेसान के मुद्धे उचलते रहते हैं लेकिन दिलjit के अलावा भी यकेल नहीं of course इनके जैसे ही और भी singers हैं जैसे की अफसाना खान, मनकीर्थ ओलक, निशान बुलर और जैस बजवाना ने मिलकर एक बार फार्मर प्रोटेस के दौरान किसान anthem song रिलीज किया इस गानें के literary lyrics ये कह रहे थे कि गाउ के लड़को तुम देख रहे हो तुम दिल्ली आओ क्योंकि पंजाब दिल्ली में मर रहा है Also इसी साल 2023 महीं 15 अगस से कुछी तिन पहले famous singer A.P. Dillon ने भी एक बहुत ही controversial चीज़ की A.P. Dillon ने एक ऐसा चूता पहना जो हमारे तिरंगे को resemble कर रहा था अब हो सकता है कि ये एक honest mistake हो इसके बाद उनको काफी जादा backlash भी आया पर इसके बावजूत उन्होंने photo इंडिपेंडनेंस रेके 2-3 दिन बाद डिलीट किया कई सारे न्यूज आर्टिकल्स के हिसाब से डिलन को ऐसा करने के लिए सेपरेटिस खालिस्तानी organization SFJ ने प्रेज भी किया था और ओनी organizations ने ओपन ने ये भी accept किया कि A.P. Dillon खुद एक खालिस्तानी supporter है इसके अलावा दूसरा event बहुत ही major event जिसमें इस singers अपने खालिस्तानी movement को लेकर काफी जाधा vocal थे वो event है खालिस्तानी separatist अमरित पाल सिंग के अगेंस्ट जो crackdown हुआ था तब की बात है इस event में भी A.P. Dillon अमरित पाल सिंग के लिए काफी जाधा vocal थे और इसी दोरान उन्होंने अपने social media handle पर प्रेफ पंजाब का पोस्ट किया था इन दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये singers पंजाब को किस से बचाने के लिए प्रे करने के लिए कह रहे है उस वक्त अमरित पाल के ऊपर crackdown के हलावा पंजाब में कोई भी पंजाब के लिए harmful event नहीं हो रहा था So, यही मैं कह रही थी starting में ये एक subtle hint होता है जिसके दोरान कोई दुसरे मुद्दे के आड में खालिस्तानी अजंडा को promote किया जाता है अब इन subtle hints को आप खुद भी आसानी सो observe कर सकते हो इनके YouTube pages पे जाके आपको इन सभी singers के songs उनके thumbnails उनके titles उनके अंदर के जो videos होते हैं कही न कहीं इन में आपको clearly खालिस्तानी separator's ideas दिखी जाएगा Now, जैसे मैं आपको इंटर में बताया कि ये खालिस्तानी agenda तो सब एक चाधर है जिसकी आण में ये लोग दूसरे illegal activities करके वहां से पैसा कमाते हैं तो अब समझते हैं कि इनके बीच के links क्या है देखो एक चीज है जो आपको अल्मूस हर पंजाबी song में मिल जाएगी वह है गन culture को promote करना जिस singer शुप की Indian concert को हाली में cancel किया गया था उसका पहला song था We Roll In जिसके YouTube पे 207 million views है उस गाने के lyrics ये कहते है कि मेरे पास 32 बोर जाने गन है और हमसे पुलिस भी डड़ती है क्योंकि जटो का gang होता है और वो हतियार भी carry करते है अब समझते हैं कि ये promote करके इनको फाइदा क्या होता है वेल फाइदा है क्योंकि पंजाब में अलग-अलग gangs का और अलग-अलग singers का nexus work करता है जिसको back करने के लिए खालिस्तानी आइडिया उसको propagate किया जाता है रुको, detail में बहुत ही simplified ले में समझाती है पूरे दुनिया में खालिस्तानी आइडिया को radically promote और खालिस्तान के लिए referendum को conduct करने वाली सिर्फ एक ये organization है Sick for Justice, SFJ और उस organization का chief है गुर्पतवंत सिंख पन्नू यादे introduction में जो hardcore के साथ खड़े थे, वो ही नहों इस SFJ के अंडर दो major खालिस्तानी terrorist organizations खाडिस्तान Tiger Force, KTF और बबर खालसा International, BKI और internationally भी खाडिस्तानी terrorist activities कंड़क करते हैं For instance, NIA के official document में ये mentioned है कि KTF Canada में arm training camps चलाते हैं और उन trainees को Punjab के अंदर और इंडिया के against attacks में इस्तामाल करते हैं वहीं पर BKI वो terror group है जिसने हाली में 10 में 2022 को Punjab के police intelligence headquarters पे bombings की थी अभी ध्यान से सुनना क्योंकि हम basically समझेंगे कि ये सारे terrorist organization कैसे Punjab के अलग-अलग gang से associated है and then फिर कैसे ये gangs पंजाब में अलग-अलग illegal activities करके पैसा कमाते हैं और कैसे उस money को खालिस्तानी activities के लिए deploy करते हैं या फिर खालिस्तानी अजन्दा के अंडर बच कर ये अपने अलग-अलग illegal activities करते हैं and finally हम ये समझेंगे कि कैसे हमारे अलग-अलग Punjabi singers in gangs and in terrorist organization से linked है So coming back, खालिस्तानी Tiger Force KTF को Hardeep Singh Nijjal lead करता था ये वही है जिसके मनने के allocations Canadian PM Justin Trudeau इंडिया पे लगा रहे थे लेकिन अब निजजर की death के बाद इस organization को दो Punjab-based gangsters सुगदूल सिंग उर्फ सुखा दोने का और अर्षदीब सिंग उर्फ अर्षदला foreign countries से run करते हैं सुगदूल तो हाली में 28 September को मारे गए इसलिए आप अर्षदीब सिंग solely KTF run कर रहे हैं अगर बबर खालसा इंटरनाशनल BKI की बात करें तो ये organization 1978 में शुरू हुई थी ironically इसकी वज़े formation की वज़े थी निरंकारीज और अखंड किर्टनीज इन दो सीख सेक्ट के बीच की rivalry इस organization की formation की वज़े थी बड़ अब ये organization खालिस्तान कॉस के लिए लड़ रहे हैं और उन्हें currently पाकिस्तान-based वाद्वा सिंग और बबर लीड कर रहे हैं और बबर को assist और BKI के लिए recruiter का काम कर रहे हैं पाकिस्तान-based designated terrorist हरुबिंदर सिंग संधू जो एक वक्त पे इंडिया में gangster थे अब ये दोनू भी terrorist organizations पाकिस्तान बड़ रके थुरू इंडिया में arms and ammunitions, explosives और narcotics smuggle करते हैं फिर यहाँ पे उनको help करते हैं पंजाब-based ये छोटे-मोटे gangs तो currently पंजाब में चार gangs active है और हर गैंग या तो KTF से या फिर BKI से associated है ही पहला गैंग तो Lawrence Bishnoy group है जो associated है BKI से इस गैंग को Lawrence Bishnoy लीड करते हैं और इनकी गैंग पर attempt to murder, extortion, snatching, car jacking, arms act जैसे 25 cases राजिस्थान, पंजाब और या जैसे इंडियास में registered already है needless to say इसके लिए Lawrence Bishnoy को कई बार jail हो चुकी है दूसरा गैंग है Bambiha group जो की KTF से associated है इस गैंग के leader दविंदर Bambiha को पंजाब का most dangerous gangster का आ जाता है बट 2016 में पंजाब police ने इनका encounter कर दिया था इसके बाद आज ये गैंग लखी पतियाल उर्फ गौरफ पतियाल रन करते हैं तीसरा गैंग है जैपाल भुलर गैंग इसका chief जैपाल भुलर पंजाब की most wanted criminal थे ये इतने dangerous थे कि इनका encounter करने के लिए 2021 में पंजाब West Bengal और Central Security Agencies इन तीनों को मिलकर joint operation करना पड़ा था finally आखरी गैंग है जगो भगवानपुरिया गैंग इसको रंग करते हैं जजदीब सिंग जो सुपारी killer यानि की contract killer के नाम से भी पंजाब के माजा हेरिया में बहुत famous है so ये हो गया इन सारे गैंग का basic brief लेकिन भुलर और भगवानपुरिया गैंग का clear association कौन से terrorist organization से हैं ये honestly हमें नहीं मिला but NIA के charge sheet में officially इनके खालिस्तानी activity involvement का clear mention है basically ये सभी गैंगs जिन भी terrorist organization से associated हैं ये उनके लिए drugs, killings, extortion, illegal liquors और arm smuggling business से ये लोग पैसा कमा के उनको देते हैं इनके इस business में extortion business काफी जाधा prominent है ये गैंगs mainly business man, Punjabi singers and actors को target करके उनसे पैसे extort करते हैं इसलिए आज अपने इसी extortion network को ये गैंगs एक स्टप आगे ले चले गए हैं उन्होंने अपने इस business में याने अपने गैंग में पंजागी singers को भी इंक्लूड कर लिया है इन्डिया टुड़े के मुताबिक पिछले साल मे महिने में अमरित सर पुलिस ने singer करतार चीमा को extortion के लिए arrest किया था पंजाब में ये सभी singers किसी ना किसी गैंग से असोसेटर होते ही लेकिन यहां पर स्टोरी करतम नहीं होती YouTube के अलावा बाकी sources से आये पैसो को भी गैंग वापिस हवाला और MTSS networks याने की union money transfers जैसे network से खालिस्तानी organizations को भीजते हैं मेचली तो ये पैसे खालिस्तानी से अपिटर्स activities में ही यूज होते हैं NIA के chart sheet में mentioned है कि खालिस्तानी organizations उस पैसे को yacht, Canadian Premier League, Thailand based clubs and bars हाली में 2022 में Mohali police ने ठग life और gold media इन दो famous music companies पर crackdown किया था जो इन gangsters के पैसों से चल रही थी And again, you will not believe this, but इस gold media के साथ, Guru Randhawa, Milind Gaba, Jasti Gil, Mika Singh, Gipi Grewal और Amy Virk जैसे बड़े-बड़े singers तक काम कर चुके हैं So basically, ये पूरे flow को अगर शॉट में बताऊं तो अलग-अलग खालिस्तानी terrorist organizations and even Pakistan terrorist organizations Punjab के 4-5 gangs के साथ associated होते हैं जिन gangs को आदेश होता है, by hook और crook उन्हें वो पैसा पहुशा दे ये gangs तो अलग-अलग illegal activities का use करते हैं जैसे की murder, extortion, hacking वगएरा बहुत सारे activities जिनसे वो पैसे कमाते हैं Now, यह gangs associated होते हैं singers के साथ भी जिनके साथ ये काम करके, collaboration वगएरा करके वहां से भी पैसे कमाते हैं या तो फिर in some worst cases, ये singers को ही protection money या पैसा वसूल करने के लिए देज देते हैं पिर ये singers और अलग-अलग तरीकों से आए पैसों को वो वापस से reinvest करते हैं इनी singers पे, इनके movies पे, इनके songs पे अलग-अलग resorts पे, clubs पे, bar पे कि हर एक singer खुद की मर्जी से इस lecture में काम नहीं कर रहे हैं इस बात को खुद singer मिक्का सिंग ने भी accept किया है कि पंजाबी singers को ऐसे threats अकसर आते हैं और मेरे person experience से कह रहा हूँ कि पंजाबी industry में काम करना काफ़ी difficult है Same case April 2018 में भी सामने आया जिसमें gangster दिरपृत सिंग ने पंजाबी singer परमीश वर्मा पे attack करके उस instance को record करके facebook page पर upload कर दिया और news reports के हिसाब से आगे वो जब भी जिसके साथ भी extraction करता था वो उसे उसी singer का वीडियो बताकर धंकाता था So all in all इसे हम यह समझ सकते हैं कि खारिस्तान तो सिर्फ एक बहान है जिसको यूज करके कुछ artist इडिया से लेकर कहना तक six sentiments के साथ खेल रहे हैं लेकिन जैसे मैंना आपको बताया इसमें piss रहे है पंजाब की youth And हाँ मैं बिल्कुल भी नहीं कह रही है कि हर एक पंजाबी singer अगर हर एक पंजाबी song खराब है बढ़ हाँ मैं यह जरूर कह रही हूँ कि हमें हलका सा aware होना चाहिए कि हम intentionally या फिर unintentionally किस आजन्ना को promote कर रहे हैं किसे fund कर रहे हैं And lastly मेरा ये video हमारे Sikh भारतियों के लिए बिल्कुल भी नहीं है आज काफी सारे males इंडिया में unsafe है Did you know आज इंडिया में register होने वाले 74% rape cases completely fake होते हैं Yes, बहुत सारे ऐसे laws हैं जो बनाये तो अच्छे चीजों के लिए गए हैं और तो की सुरक्षा के लिए गए हैं But unfortunately कई सारी ओड़ते इनी laws के loopholes वगरा निकालके इनका misuse करती है मर्दों को फसाने के लिए इस topic पर हमने एक detailed वीडियो बना रखा है कि वह कौनसे laws है, कौनसे loopholes है और कैसे आप इनसे बच सकते हो अगर आप वो देखना चाहते हो तो आप यह पर left पर क्लिक करके उससे देख सकते हो इसके रवब प्लीज मुझे बताईए आपको आज का वीडियो कैसा लगा नीचे कॉमेंट सेक्षिन में आपका इस पूरे मुद्धे के बारे में क्या कहना है क्या आपके साब से हमें ऐसे singers को ऐसे songs को boycott करना चाहिए या आपके साब से यह सिफ एक art है, एक entertainment है entertainment को हमें national security से अलग रखना चाहिए आपके क्या opinions से इस मुद्धे पर, मुझे प्लीज नीचे comment section बताईएगा मिलते हैं अल्ली टाइम, तब तर के लिए चेह